स्वागत है बच्चों आपका हमारे YouTube channel fun with math में। और हम लोग बात कर रहे थे linear equation in one variable, एक चर वाले रैखिक समीकरण। तो हमने पिछली वीडियोस में ये जाना था कि लीनियर इक्वेशंस क्या होती हैं, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन क्या होते हैं, वेरिएबल क्या होते हैं और कांस्टेंट क्या होते हैं। फिर उसके बाद हम लोगों ने एक्सरसाइज को शुरू किया था और एक्सरसाइज 2.1 में 1 से लेकर के 4 तक के जो क्वेश्चंस थे वो हमने सॉल्व किया था और आपको समझाया था। अगर उनमें कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, हम उसका सॉल्यूशन आपको ज़रूर देंगे। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और पहुंचते हैं क्वेश्चन नंबर 5, 6, 7 और 8 की तरफ। 5, 6, 7, 8 में जो 1 से 4 तक के क्वेश्चन थे, तरीका हमको जो उनमें इस्तेमाल करना किया गया था वही इसमें भी करना है और कुछ नया नहीं है, बस आपको थोड़ा सा समझना है। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखोगे जो पांचवा प्रॉब्लम है, जो पांचवा सवाल है वो लिखा है सिक्स एक्स बराबर बारह। और इक्वेशन को हल करने का मतलब यही होता है कि उसमें जो वेरिएबल है, जो चर है, उसका मान निकाल लिया जाए। और वेरिएबल या चर का मान जो निकलेगा वो कैसे निकलेगा कि बराबर के एक तरफ वो अकेला बचे। एक्स है तो एक्स अकेला बचे, तभी तो बताएगा ना कि एक्स बराबर है इतने के। अगर एक्स के साथ में अगर कोई और भी है तो फिर एक्स थोड़ी बराबर है, मतलब उसका साथी भी साथ में लगा है, ये दोनों मिलके तब बराबर हैं, वो उसका मान नहीं है। तो हम लोग आते हैं और इसको शुरू करते हैं। तो पहला हल यहाँ पे दिया गया है कि सिक्स एक्स बराबर बारह है, छः एक्स बराबर बारह, तो एक्स बराबर क्या होगा? मैंने बताया था कि एक्स को अकेले रखना है, बाकी सबको उस पार भेज देना है। छः का एक्स के साथ यहाँ पे संबंध है गुणे का, यहाँ पे कोई निशान नहीं दिख रहा है बीच में, तो समझ लेना कि यहाँ पर गुणे का निशान लगा है। अगर छः इधर गुणे में है तो बराबर के उस तरफ जाएगा तो भाग में जाएगा। मैंने पहले भी आपको बताया है कि अगर कहीं भी इक्वल का साइन लगा हुआ हो तो इक्वल के साइन के अगर लेफ्ट साइड से राइट साइड में अगर चिन्हों का परिवर्तन होता है तो वो कैसे होता है, एक बार फिर से आप देख लीजिए। अगर बराबर लगा हुआ है, इस तरफ प्लस है तो उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। इधर माइनस है तो उधर जाएगा तो क्या होगा, प्लस हो जाएगा। इधर मल्टीप्लाइड है तो उधर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा। इधर डिवाइड है तो उधर जाएगा तो क्या बन जाएगा, मल्टीप्लाइड। और सेम यही इधर से भी होता है, अगर उधर मल्टीप्लाइड तो इधर डिवाइड, इधर डिवाइड तो इधर मल्टीप्लाइड, इधर प्लस तो इधर माइनस, इधर माइनस तो इधर प्लस। तो यहाँ पर ये मल्टीप्लाइड में है इस पार, तो इसको हम उधर ले जाएंगे तो किसमें बन जाएगा, डिवाइड में। मतलब कि x बराबर हो जाएगा बारह और डिवाइड में छः आ गया, छः एकम छः और छः दूनी बारह, मतलब कि x का मान आ गया है कितना, दो। अब ये हमारा आंसर सही है या फिर गलत है, इसको हम चेक भी कर सकते हैं। कैसे चेक करेंगे, देखिए X का मान इसी में रख देना है जहाँ पर x है। तो पहले हमारे पास क्या है, यहाँ पे छः है x। अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना क्योंकि यहाँ पर कौन सा सिंबल है, गुणे का। ऐसा नहीं कि आप टू ले जाके यहाँ रख दो तो ये सिक्सटी टू दिखने लगे ना, यहाँ पे रिलेशन है गुणे का। तो आप हम इसको ऐसे कर सकते हैं सिक्स और जो x का मान है, x की जगह पे हमको क्या रखना है, टू रखना है, लेकिन क्या करेंगे, ब्रैकेट लगा के लिखेंगे ये बराबर कितना, बारह। अब ब्रैकेट का मतलब भी गुणा ही होता है, छः दूनी बारह, बारह बराबर बारह। L H S left hand side, बायां पक्ष जो हो गया वो दाएँ पक्ष के बराबर हो गया। इसका मतलब ये है कि हमारा जो ये आंसर आया है वो बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है क्या, दिया हुआ है कि t अपॉन फाइव बराबर है टेन के। अब इस समीकरण को हल करने का मतलब यही है कि इसमें जो भी वेरिएबल यूज किया गया है उसका मान निकाल लो, उसको बराबर के एक तरफ रखो तो वही उसका मान आएगा। तो हमको t को इस तरफ रखना है, फाइव को उधर भेजना है। तो ये कैसे होगा देखिए, फाइव इधर भाग में है, डिवाइड में है ना, जो इधर डिवाइड में उधर जाएगा तो मल्टीप्लाइड में, तो इधर ये डिवाइड में है तो उधर जाएगा गुणा हो जाएगा इसका, इधर भाग में उधर गुणा होगा इसका। देखो कैसे होगा, इधर बचेगा क्या t, दस के साथ गुणा होने कौन गया, पाँच गया, तो ये बन जाएगा t बराबर कितना, दस पचा पचास। ये हमारा आंसर आ चुका है। अब ये हमारा आंसर सही है कि गलत है इसको हम तुरंत चेक कर लेंगे। जहाँ पर t है वहाँ पर हम t का मान रख देंगे तो चेक हो जाएगा। ये t की जगह पर हमने लिख दिया कितना, पचास, पचास बटे पाँच बराबर दस, पाँच दहम पचास, फाइव टेन जा fifty, ten is equal to ten, left hand side right hand side के बराबर है, इसलिए ये हमारा आंसर t बराबर फिफ्टी बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, बिल्कुल सेम प्रक्रिया अपनाएंगे, आप देखते रहिए। यहाँ पे क्या है, टू एक्स बटे थ्री बराबर एटीन, जो इधर डिवाइड में है उधर जाएगा मल्टीप्लाइड में, तो दो एक्स बराबर अट्ठारह के साथ इधर ये बटे में था भाग में था, उधर गया गुणे में, गुणे तीन हो गया। अब टू एक्स बराबर क्या मिलेगा, अठारह तिया चौवन, एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर। अब टू इधर गुणे में है तो उधर जाएगा तो भाग में, मतलब कि x बराबर हो जाएगा चौवन बटे दो। अब दो से इसको भाग दे दो, चाहे दो से काट दो, पहले दो का पहाड़ा पढ़ोगे पाँच को काटोगे, दो का पहाड़ा कितनी बार जाएगा, दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो तिया छः हो जाएगा तो पाँच से ज़्यादा हो जाएगा, दो दूनी दो दूनी चार। अब यहाँ पे एक बच गया, एक जो बचा है वो इसके बगल में लग जाएगा तो ये चौदह दिखने लगेगा, फोर्टीन दिखने लगेगा। अब दो का पहाड़ा पढ़ो कि चौदह कटे, दो सते चौदह, कितना आ गया, सत्ताईस आ गया। तो x का मान आ गया हमारा कितना, ट्वेंटी सेवन। और ये आंसर हमारा बिल्कुल सही है। आपको इसे चेक करना है खुद, चेक करोगे तो आपको भी समझ में आएगा। आगे बढ़ते हैं और आज की वीडियो की आखिरी क्वेश्चन की तरफ, और ये एक्सरसाइज का भी आखिरी क्वेश्चन, इसके बाद एक क्वेश्चन बचा हुआ है नाइन वाला, उसको आप करिएगा, नहीं आएगा तो हम उसको ज़रूर सॉल्व कर देंगे। तो इसमें क्या है, थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए पॉइंट लगा दिए हैं, दशमलव लगा दिए हैं, कोई बात नहीं, हमें कुछ करना ही नहीं है, हमें तो y का मान निकालना है, बाकी तो जोड़ घटाना गुणा भाग वो जो होगा वो ऐसे ही होगा। तो इसको कैसे हल करेंगे भाई, देखो एक दशमलव छः बराबर y बटे एक दशमलव पाँच। हमें मान किसका निकालना है, y का। समीकरण को हल करने का मतलब कि हमको जो भी चर है उसका मान निकालना है, जो, जो भी वेरिएबल है उसका मान चाहिए। तो इसका मान चाहिए तो बराबर के इस तरफ ये अकेला ही रहे, जो इधर भाग में है इसके साथ ये इधर आ जाएगा गुणे में। तो एक दशमलव छः गुणा एक दशमलव पाँच बराबर क्या इधर बचा y। अब इसका गुणा कर लो, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ गुणा। पंद्रह छक्का नब्बे के जीरो हासिल नौ, और पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह और नौ चौबीस, तो हमने लिख दिया चौबीस। एक अंक के पहले दशमलव यहाँ था और एक अंक के यहाँ था, कुल दो अंक के पहले दशमलव है, तो एक दो यहाँ पे हमने दशमलव लगा दिया। तो y बराबर हमारा आ गया है दो दशमलव चार, ये हमारा आंसर है। तो हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए बच्चों आपका धन्यवाद। जो बच्चे पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को और अपने दोस्तों तक शेयर करें ताकि सबका लाभ हो सके। तो आज इतना ही, थैंक यू बच्चों।